So hey guys, तू कैसे हो आप सभी लोग? अब यारो काफी लंबे टाइम बाद वीडियो आ रही है बढ़ हाँ, आज के सवाल काफी जादा इंटरस्टिंग है तो वीडियो देखने में आपको काफी जादा मजा आएगा कि हमारा पहला सवाल ही है अब ये सवाल मुझसे काफी बार पूचा गया है तो मैंने सोचा कि उन्हा इसे भी एड़ करी लिया जाए तो देखो यारो, ये दोनों ही मार्मल यूनिवर्स के वेन अब दो मोस्ट पावरफुल सूपर हिरोस में से एक है जहाँ पे थौर एक एस गाडियन है और अर्थ पे रहने वाले उसे गौड की तरह मानते है पर वही पे बॉब रैनोल्ड एक हुमन होते हुए भी एक गौड से कम नहीं यहाँ पे अगर हम थौर की बात करें तो थौर इतना जादा स्टॉंग है कि वो मिडगार सर्फेंट को लिफ्ट कर चुका है एड़ वर्ल्ड इंजिन को भी मूव कर चुका है थौर ने हल्क को भी बराबरी की टकर दी है फीनिक्स फोर्स को भी हराया है अपनी लाइटनिंग से थौर ने कियोस वोर इमाटसुमी का बूशी को भी हर्ट किया था जो कि अल्मोस्ट पूरे मार्वल मल्टिवर्स को ही डेस्ट्रॉई कर चुगा था थौर की डूरिबिलिटी हमने मूविज में भी देखी है जहां पे थौर एक डाइंग स्टार की पूरी एनरजी को अपने उपर लेने के बाद भी सर्वाइब कर गया था बड कॉमिक्स में थौर उससे भी जादा डूरिबल है क्योंकि थौर ने गॉड बॉम को भी सर्वाइब किया है जो कि यूनिवर्स के सभी गॉड्स को मानने के लिए बनाये गया था और कि स्ट्राइकिंग पावर इतनी जादा है कि वो बस अपनी म्यॉनिर के एक हिट से प्लैनर्स को डेस्ट्रॉई कर चुगा है और अगर आपने इटर्नल स्मूगी देखी है तो आपने उसमें सेलेस्टियल को तो देखा ही होगा एक सेलेस्टियल अर्थ के कंपेरिजन में कितना जादा बड़ा होता है बड़ कॉमिक्स में थौर ने एक सेलेस्टियल जो की अर्थ को डिस्ट्रॉई करने आया था अपने म्यॉनिर के एक ही अटेक से एक से एक सेट के हैड को ब्रेक कर दिया और ये सब काम तो थौर ने तब किये है जब थौर अपने यंगर डेस में था एड उसके पास ओर्डेल फोर्स तक नहीं थी यहाँ पर हम किसी नॉर्मल थौर की बात नहीं करेंगे यहाँ पर हम बात करेंगे थौर की वारियर मैडनेस की अब जो लोग नहीं जानते की वारियर मैडनेस क्या है उन्हें आगे पता चली जाएगा बाकि अगर हम सेंट्री की बात करें तो सेंट्री के बारे में भी आप सभी शायद जानते ही होंगे लाइक सेंट्री इतना ज़्यादा पावर्फुल है कि वो हजारों फीट लंबे सेलेश्टियल से लेकर वाल्ड वार हल्क तक को बड़े आराम से हरा चुका है सेंट्री ने नेगटिव जोन को अपने हाथों से चीर फार दिया था और यहीं नेगटिव जोन मल्टिवर्स के भी बियॉंड कंसिडर किया जाता है सेंट्री ने मॉलिक्यूलर मैं जैसे ओवर पावर्ड करेक्टर को भी हराया है और यहां तिकी एब्सॉर्बिंग मैं भी सेंट्री की पावर्ड को एब्सॉर्ब करने के बाद और चार्ज हो गया था और दे सीज स्टोडी लाइन में तो सेंट्री ने पूरे एसगार को भी डिस्ट्रॉई कर दिया था अलागे यहां पिस सेंट्री को खोदी यह पता नहीं है कि उसके पास कितनी सारी पावस है और सेंट्री के अंदर रहने वाला उसका अल्टर इगो वॉइड भी उसे ये करने नहीं देता बर अगर यहां पर सिंट्री का सामना थोर के साथ में होता है और वह भी तब जब थोर अपनी warrior madness में हो तो क्या यहां पर सिंट्री उसे रोग पाएगा तो भाई देखो इसका simple अन्सर है हाँ बिलकुल क्योंकि थौर जब अपनी वारियर मैडनेस में होता है तब उसके मान में बस एक ही खयाल होता है कि बज़ अपने एनिमी को हराना है और जब थौर वारियर मैडनेस में होता है तब उसकी पावर्स दस गुना जादा बढ़ जाती है बढ़ यहां पे Thor का सामना किसी नौर्मल स्परहिडो से नहीं हो रहा है। उसका सामना हो रहा है यूनिवर्स के सबसे पावर्भूल स्परहिडो सेंट्री के साथ में। और येस यार सेंट्री इतना पावर्भूल है कि भो Thor को उसकी War and Madness में भी सम्हाल सकता है। क्योंकि Thor की War and Madness भी ज्यादा टाइम तक नहीं रहती एक टाइम फे Thor खुद बखुद अपनी War and Madness से पाहरा जाता है अब हाँ ये बात तो है कि ये बैटल काफी ज्यादा लंबी जलेगी पर at the end of the day Sentry Thor को काबू करी लेगा अब बात करते हैं अगले सवाल की जो की है Blue Marvel vs Star Brand तो देखो यारो यहाँ पे जो Blue Marvel है वो Marvel का ही एक बहुती ज्यादा powerful super hero है Blue Marvel का रियाल लेब एडम प्रशीर है और ये एक फिजिक प्रोफेसर था ये negative zone की उपर कुछ experiment कर रहा था और इसी experiment के दोरान एक explosion में इसे अपनी powers मिलती है वो एक चलता फिर दा anti-matter reactor बन गया और साथी में उसकी physical powers भी बहुती ज्यादा हो गई लाइक Blue Marvel, Hulk, Namor और anti-man जैसे characters को बड़े आराम से हरा चुका है और वाचर ने भी कहा था कि Blue Marvel मून के दो pieces कर सकता है Blue Marvel ने King Hyperion को भी हराया है जो कि Hyperion का एक बहुती ज्यादा powerful version था साथी साथ एक बार तो Blue Marvel ने center को इतने जोर से punch किया कि वो earth के orbit से ही बाहर चला गया Blue Marvel के पास energy projection की भी power है और ये तनी ज़्यादा खतरनाक है कि इसने Captain Marvel को भी उसके binary form में ला दिया था यहाँ पर ये ध्यान रखना की सिर्फ Cosmic energy जी Captain Marvel को उसके binary form में ले जा सकती है बट Blue Marvel की जो सबसे बड़ी power है वो ये है कि वो matter को anti-matter में change कर सकता है लाइक बसपो अपने चूने भर से किसी को भी disintegrate कर सकता है और इसकी limit हमने तब देखी थी जब Blue Marvel लेक बियोंडर की physical form को destroy कर दिया था बट वहीं भी दूसरी और अगर हम बात करते हैं स्टार ब्रेंड की तो स्टार ब्रेंड कोई एक particular superhero नहीं है स्टार ब्रेंड एक power है या कहज़क तो एक title है योगी किसी भी random बंदे को मिल सकता है बट स्टार ब्रेंड की powers इतनी जादा है कि स्टार ब्रेंड का user इसकी powers का use करके literally कुछ भी कर सकता है लाइक स्टार ब्रेंड का user Captain Marvel, Hulk, Iron Man और Thor जैसे superheroes को एक साथ हरा सकता है एडिया तक की reality को भी जैस कर सकता है बट स्टार ब्रेंड की असली powers हमने तब देखी थी जब स्टार ब्रेंड की powers का use करके literally एक beyonder को मारा गया था वहाँ पे एक टीनेजर के पास स्टार ब्रेंड की powers थी और उसे खुदी idea नहीं था कि उसके पास कितनी सारी powers है और उन्हें वो कैसे use करें बट क्या ब्ल्यू मार्वल स्टार ब्रेंड को हरा पाएगा चलिए जानते है अब देखो यारो यहाँ पे यहाँ पे यह दोनों इस सूपर हिरो का भी जादा powerful है लाइकि दोनों नहीं beyonders को मारा है बट यहाँ पे ब्ल्यू मार्वल ने बस एक beyonder की physical form को destroy किया है ना कि एक real beyonder को मारा है वहाँ पे स्टार ब्रेंड की power का यूज करके literally एक असली beyonder को मारा गया है तो इसलिए मुझे लगता है कि ब्ल्यू मार्वल अच्छी खासी टकर दे सकता है स्टार ब्रेंड को बट उसे हरा नहीं सकता अब बात करते हैं आज की final battle की जो की होने वाली है legendary Godzilla vs Godzilla-1 के बीच में अब Godzilla-1 movie आपने तो देखी होगी क्या उस movie में दिखाया गया Godzilla monster वर्ज में दिखाया गया legendary Godzilla से भी ज़्यादा powerful है आज हम यही जानेंगे तो पहले अगर Godzilla-1 की बात करी जाए तो अगर सबसे पहले इस वाले Godzilla की height की बात करी जाए तो इस वाले Godzilla की height है 170 feet इस वाले Godzilla की movement काफ़े ज़्यादा slow है क्योंकि इसके legs बहुत ही ज़्यादा पलकी है और यह अतना ज़्यादा heavy है कि बस इसके चलने भर से ही पूरी जमीन का अपने लगती है यह Godzilla अपने hands का भी काफ़ी अच्छे तरह से use करना जानता है और अपनी tail से literally यह buildings को ही destroy कर देता है और साथ ही इस वाले Godzilla की जो सबसे अलग चीज है वो है इसकी atomic breath लाग जब यह Godzilla अपनी atomic breath को charge करता है तो इसकी spikes बाहर की और आ जाती है और इस वाले Godzilla की atomic breath के काफ़ी सारे after effects भी होते है लाग जहां पे यह Godzilla अपनी atomic breath का use करेगा वहाँ पे रहने वाले humans को बहुत सारी बिमारी उससे सफर करना पड़ेगा और इवन वहाँ पे black rain होना भी शुरू हो जाती है और जाती Godzilla-1 की regeneration powers भी बहुत जादा खतरनाक है यह अपनी body के कटे हुए parts को ऐसे regenerate कर लेता है like as if nothing had happened और अगर हम legendary Godzilla की बात करें तो legendary Godzilla भी बहुत जादा powerful है इस वाले Godzilla की height 390 feet है Godzilla-1 के comparison में literally 2 गुना जादा height को legendary Godzilla hold करता है और साथ ही साथ यह भी बहुत जादा durable है like यह nuclear bombs को भी survive कर सकता है और साथ ही साथ legendary Godzilla ने monster verse में Mewtos, King Ghidorah, Mega Godzilla और यहां तक की कौंग को भी बीट कर रखा है अपनी atomic breath से गौर्जला ने earth से hollow earth तक literally एक channel बना दी थी और साथ ही Godzilla king of the monsters मुवी में हमें legendary Godzilla की बहुत जादा powerful form भी देखने को मिली जिसे की बरनी Godzilla के नाम से जानते है बड़ अगर legendary Godzilla का सामना Godzilla minus one से होता है तो यहां पे बहुत ही symbol बात हैगी legendary Godzilla, Godzilla minus one को हरा सकता है क्योंकि सबसे पहली बात तो height की है literally legendary Godzilla की height Godzilla minus one के comparison में दो गुना जादा है और साथ ही हमने legendary Godzilla को बहुत सारी movies में देखा है and other monsters को भी हराते हुए हमने देखा है legendary Godzilla को बड Godzilla minus one ने किसी दूसरे monster के साथ fight ही नहीं की है और burning Godzilla की तो अभी हमने बात ही नहीं की और इसे के साथ Godzilla X Kong new empire में हमें पिंक Godzilla भी देखने को मिलने वाला है और हो सकता है कि पिंक Godzilla और भी जादा powerful हो तो इसलिए यहाँ पे Godzilla minus one की तो chance ही नहीं बनते अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो यहाँ लाइक करना ने आगे हो चैनल पर तो subscribe ज़रूर ही करना बाकि मैं मिलता हूँ आपसे किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ तब तक लिए बाई बाई